Hello everybody, this is Dhigraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Air Pressure के बारे में। Air Pressure क्या चीज है ये आपको समझाएंगे। उससे पहले थोड़ा सा पीछे से कनेक्ट करते हैं। क्या पढ़ा था हम? वेदर और क्लाइमेट को देख रहे थे। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया कि किस तरह से टेम्परेचर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जो वेदर और क्लाइमेट को इन्फ्लुएंस करता है। फाइन, अब उसी लाइन में अगर देखें तो air pressure is another important factor which influences weather and climate. सवाल, Air Pressure क्या है, कैसे करता है, उससे क्या-क्या रिलेटेड फिनोमिनाज हैं, सारी चीजें, सारे सवाल जो है आपके मन में, सब कुछ यहीं पे अभी क्लियर करेंगे हम। फाइन है। तो अब देखो क्या है, अगर मैं आपसे एक चीज कहूं तो आप कितने लोग मेरी बात मानोगे बताओ, ठीक है। If I say that we are continuously under the pressure of air, would you believe me? मैं अगर बोलता हूं कि हमारे ऊपर कंटिन्यूअसली Air जो है वो प्रेशर क्रिएट कर रही है, धक्का दिया Air ने, काफी प्रेशर क्रिएट कर रही है Air, तो क्या आप मेरी बात मानोगे? ठीक है, ओहो Air Pressure आया, ठीक है, तो आप बोलोगे नहीं ऐसा तो कुछ भी नहीं है, हम आसानी से अपने हाथ हिला सकते हैं, आसानी से हम जंप कर सकते हैं, सारी चीजें कर सकते हैं हम, तो प्रेशर कहां है? प्रेशर होता तो हम नहीं कर पाते ना ये चीजें। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन मैं आपको समझाता हूं ऐसा हम फील क्यों नहीं कर पाते। और रियलिटी यही है कि we are continuously under the air pressure. Air जो है हमारे, हमें जिस Air ने सराउंड करके रखा है तो वो हमारी बॉडी के ऊपर प्रेशर एक्सर्ट करती ही करती है। लेकिन हमारी बॉडी बहुत स्मार्ट है, तो हमारी बॉडी के अंदर जो प्रेशर है, जैसे ब्लड प्रेशर वगैरह जो है, तो वो, वो उस लेवल पे है जिस लेवल पे Air Pressure है। आया ना समझ में? तो Air ने जो प्रेशर क्रिएट किया है और बॉडी ने जो प्रेशर किया, अ, क्रिएट किया, दोनों एकदम बराबर है। अब मान लीजिए आप इधर से पुश करेंगे, मैं इधर से पुश करूंगा, दोनों अपना अपना प्रेशर दे रहे हैं, और ये प्रेशर अगर बराबर है तो ठीक है, कुछ नहीं होगा। मान लीजिए आपका प्रेशर कम रहा, मेरा ज्यादा रहेगा प्रेशर, तो मैं आपको धकाऊंगा पीछे, तो आप पीछे चले जाओगे। लेकिन जब इक्वल रहेगा तो क्या रहेगा, कुछ पता ही नहीं चलेगा एक तरह से। वही होता है कि बॉडी जो प्रेशर एक्सर्ट कर ली और, और जो Air Pressure हमारे ऊपर आ रहा है, तो वो दोनों क्या है, वो दोनों एकदम इवन है, ठीक है, दोनों एकदम क्या है, बैलेंस्ड है, तो हमें फील नहीं होता है। बट it is true, ठीक है, ये फिजिक्स में बिल्कुल प्रूवन है, ट्रू है। क्या है कि we are continuously under the air pressure, ये तो तय है कि चा-, चारों तरफ Air है तो एक प्रेशर तो क्रिएट करके रखा है Air ने, ठीक है, यहां तक आ गया समझ में। और देखो जब ये चीजें मिसमैच होती है कि बॉडी का प्रेशर, प्रेशर ज्यादा हो गया, Air Pressure कम हो गया, तो क्या होता है, तब हमें, अ, तब हमें समझ आता है कि हाँ किस तरह से प्रेशर कंडीशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक एग्जांपल मैं देता हूं, तो जो माउंटेन्स पे चढ़ते हैं, ठीक है, जो हिमालयास पे चढ़ गए, तो जो ट्रैकिंग करते हैं उन लोगों को हिमालयास पे जाने के बाद में क्या होता है, ब्लड आ जाता है नाक से, ठीक है। नाक से ब्लड क्यों आता है, कोई उन्हें घुसा मारता है क्या? नहीं, वहां पे ना तो वो लड़ाई करते हैं, अपने आप ब्लड बाहर आ जाता है नाक से। कैसे, कारण समझाता हूं। क्योंकि ऊपर क्या होता है, Air Pressure कम हो जाता है, लेकिन बॉडी का प्रेशर तो वही रहेगा। तो बॉडी का प्रेशर और Air Pressure जब बराबर नहीं है तो बॉडी के अंदर जो ब्लड दौड़ रहा है आपका, वो बाहर फूट के आने की कोशिश करता है, और इस कारण से कभी-कभी, अ, नोज ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है जो माउंटेन्स क्लाइंब करते हैं उन लोगों को। आया ना समझ में? तो हर चीज के पीछे कारण होता है। ये हो गया। तो अब आप मान तो गए होंगे ये बात तो कि हाँ we are continuously under the air pressure, ठीक है। सवाल व्हाट इज Air Pressure, तो Air Pressure is defined as the pressure exerted by the weight of air on the earth surface. हवा का भी वेट होता है ना, ठीक है, एयर का जो वेट होता है उस वेट से जो प्रेशर एक्सर्ट किया जाता है अर्थ सरफेस के ऊपर, हमारी बॉडी के ऊपर, उसे कहा जाता है Air Pressure. सिंपल डेफिनेशन ये हो गई आपकी Air Pressure की। फाइन। अब देखो क्या है, the Air Pressure is highest at sea level and decreases with height. हाँ, सी लेवल क्या है, जैसे ये मान लो अर्थ है, ठीक है, तो अर्थ में जो एलिवेशन होता है, एलिवेशन समझते हैं आप लोग क्या होता है, जैसे ये अर्थ है, अर्थ का सरफेस है, तो ये क्या हो गया, ये, ये एलिवेशन कम है, ठीक है, एल्टीट्यूड जिसे कम थे, ये एल्टीट्यूड ज्यादा है, और ये क्या हो गया, ये सी लेवल हो गया, जैसे समुद्र के बराबर का जो लेवल होता है जमीन का, तो सी लेवल पे हमेशा सबसे ज्यादा Air Pressure रहेगा। मतलब जो ग्राउंड एकदम जीरो लेवल है ना, ठीक है, जिसकी हाइट हम जैसे बोलते हैं ना कि हम तो, अ, अभी सी लेवल से 1000 मीटर ऊपर हैं, तो 1000 मीटर मतलब क्या है कि जो नॉर्मल सी लेवल है, सी लेवल से आप कितने ऊपर हो, ठीक है, सी लेवल ये है तो सी लेवल से आप कितने ऊपर हो, और ये जमीन अगर सी से एकदम जुड़ी हुई है तो सी लेवल से 0 मीटर ऊपर है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट Air Pressure कहां रहेगा, हाईएस्ट Air Pressure रहता है सी लेवल पे, और एज वी गो अप, ठीक है, तो the level of Air Pressure decreases with the height, तो जैसे जैसे ऊपर जाओगे डिक्रीज होने लगता है, इसीलिए जो हिमालयाज पे चढ़ते हैं तो वहां कम Air Pressure रहता है। फाइन, ये हो गया। अब और देखो आगे क्या है, तो as we go up Air Pressure comes down, कहानी हो गई, as we go up Air Pressure comes down. अब बोलोगे कहानी बड़ी अच्छी लगी, समझाओ कैसे होता है, तो लेट मी एक्सप्लेन यू। मैंने आपको बताया कि डेंस एयर जो रहेगी, ठीक है, एयर पार्टिकल्स जो हैं, तो एयर पार्टिकल्स ऊपर से नीचे आएंगे, तो ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो क्या हो रहा है, एयर पार्टिकल्स प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं नहीं कर रहे, कर रहे हैं। और जैसे जैसे आप हाइट पे जाते जाओगे तो यहां प्रेशर क्या होता जाएगा, यहां से प्रेशर नीचे आ रहा है ना कि ऊपर जा रहा है। तो इसके चलते क्या होता है कि जो नॉर्मल Air Pressure है वो कहां ज्यादा रहेगा, जमीन पे ज्यादा रहेगा, and it would decrease as we would go up. Fine, ये हो गया सारा Air Pressure के बारे में एक बेसिक आइडिया जो मैंने आपको देना था वो दे दिया है। अब देखते हैं आगे और क्या क्या है Air Pressure में, तो ये समझो, ये तो हमने देख लिया कि Air Pressure कहां ज्यादा रहता है, सी लेवल पे, और ऊपर कम हो जाता है। Horizontally the distribution of Air Pressure is influenced by the temperature. और ये ऊपर Air Pressure क्यों कम हो रहा है, ठीक है, नीचे Air Pressure क्यों ज्यादा हो रहा है, एक तो वो एयर मास मैंने आपको बता दी, उसी के साथ साथ में टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Everything is influenced by temperature अगर देखा जाए तो, ठीक है, प्रैक्टिकली अगर आप देखोगे तो हर चीज की जो स्टार्टिंग पॉइंट होती है तो कहीं ना कहीं टेम्परेचर से होती है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि Air Pressure जो है, तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ Air Pressure अगर देखें कि, अ, कहां पे कितना है, जमीन पे ज्यादा क्यों है, ऊपर, अ, कम क्यों है, ये सारी चीजें टेम्परेचर के द्वारा कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस की जाती है, ठीक है। अब आइए समझो, तो एक साथ एक्सप्लेन करता चलूँगा, चिंता मत करो। Air circulation and air pressure. Air circulation मतलब क्या है कि एयर कैसी चलती है, एक लाइन में बोलता हूं आपको कि एयर चलती है कुछ इस तरह से, मतलब ये जमीन है तो जमीन में जहां हाई प्रेशर रहेगा, ठीक है, और जहां लो प्रेशर रहेगा, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे हमेशा आ, क्या चलने वाली है, एयर चलने वाली है, ठीक है। अब वो क्यों चलती है, कैसे चलती है, वो समझो, ठीक। देखो संयम से पढ़ना, संयम समझते हो ना, पेशेंस के साथ पढ़ना, हर चीज समझ में आएगी। तो air circulation and air pressure को समझो तो क्या होता है, when air is heated it expands, ठीक है, becomes lighter and goes up. वहीं पे दूसरी चीज क्या है, cold air is denser and heavy, tends to sink down creating high pressure, और यहां पे बनता है लो प्रेशर। अब मैं आपको इसको डायग्रामेटिकली समझा देता हूं। देखो क्या होता है कि जब सनरेज आती है, आई सनरेज, welcome sunrays, ठीक है, अब सनरेज जब आएगी तो जहां सनरेज डायरेक्ट आएगी, मान लो जैसे सनरेज यहां आई, तो यहां की जो एयर मासेज हैं वो गर्म हो जाएगी, ठीक है। तो एयर मासेस क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी, it would expand. तो एयर मासेस गर्म होने के बाद चार्ज हो जाएगी, तो वो एक्सपैंड होगी और वो कहां जाएगी, it would rise up, ठीक है, राइज अप होने लगी वो। तो क्या हो रहा है कि यहां पे जो नीचे एयर थी वो एयर अब सारी कहां चली गई, उठ के ऊपर चले गई। तो ऊपर जब जाएगी तो यहां लो प्रेशर बन जाएगा। लो प्रेशर क्यों बना अब समझो। लो प्रेशर मतलब यहां पे एयर का उतना प्रेशर ज्यादा नहीं है, क्यों? क्योंकि सारी एयर जो है तो वो गर्म होने के कारण हल्की हो गई, ठीक है। तो heated air masses are light, ठीक है, लाइट जब होगी तो एक्सपैंड करेगी और एक्सपैंड करने के साथ में ऊपर उड़ जाएगी। जैसे आपने देखा होगा कि हॉट एयर बलून जो रहते हैं तो वो अपने आप हवा में ऊपर क्यों जाते हैं, क्योंकि उसके अंदर जो एयर मासेस है वो बहुत हल्की हो गई है, ठीक है। तो गर्म होने के कारण हॉट एयर बलून क्या जाएंगे, ऊपर जाएंगे, आया ना समझ में। तो वो एयर, यहां के जो एयर पार्टिकल्स है, एयर पार्टिकल्स ऊपर चले गए, फाइन, ये एयर पार्टिकल्स ऊपर चले गए। लेकिन जहां पे सनरेज क्या रहेगी, कम रहेगी, ठीक है, जहां पे सनरेज कम रहेगी, जहां क्लाउड से ये सारी चीजें, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे एयर मासेस नीचे प्रेशर क्रिएट करेगी, तो यहां क्या बन जाएगा, हाई प्रेशर बन जाएगा। बन गया हाई प्रेशर। अब क्या होगा देखो, तो यहां की एयर मासेस ऊपर चले गई, यहां जगह खाली हो गई है, मतलब यहां सीट खाली है। अब आप यहां पे क्या है, बहुत सारे लोग बैठते जा रहे हो, बैठते जा रहे हो, तो किसी को समझ में आया कि यार यहां सीट खाली है, फिर लोग क्या करेंगे, ऐसे भागेंगे, मानते हो ना, लोग ऐसे भागने वाले हैं। तो हम क्या देखें इसमें, जो मैंने आपको अभी बोला कि एयर प्रेशर, अ, मतलब एयर मासेस जो है, तो it moves from high pressure, जहां प्रेशर, जहां एयर मासेस नीचे बैठ रही है, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हमेशा एयर मासेस चलती है। लो प्रेशर कैसे बनता है, सनरेज के कारण। जहां सनरेज नहीं रहेगी वहां हाई प्रेशर बनेगा। अब हाई प्रेशर से लो प्रेशर हवा क्यों चलेगी, क्योंकि यहां पे क्या हो गया, वैक्यूम बन गया है, वैक्यूम बन गया, तो उस वैक्यूम में क्या होगी, उस वैक्यूम में सारी एयर मासेस रश करेगी, उस वैक्यूम में सारी एयर मासेस भागेगी, ठीक है। तो एयर प्रेशर, अ, या फिर air masses moves from high pressure to low pressure, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या है, टॉपिक क्या था हमारा? Horizontal distribution of air pressure is influenced by the temperature. आया ना समझ में कैसे टेम्परेचर ने इन्फ्लुएंस किया? टेम्परेचर ज्यादा रहेगा लो प्रेशर, लो प्रेशर के बाद में जहाँ टेम्परेचर नहीं रहेगा वहाँ हाई प्रेशर, और फिर विंड्स मूव करेगी। सिंपल, ये था सिंपल सी चीज कि किस तरह से ये जो, अ, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ Air Pressure है तो वो Air Pressure टेम्परेचर के द्वारा इन्फ्लुएंस किया जाता है। आई होप ये समझ में आया। एयर सर्कुलेशन समझ में आया कि air moves from high pressure to low pressure. अब when hot air rises, cold air from surrounding area rushes there to fill the gap. ये सिंपल सी चीज है, जब हॉट एयर ऊपर चले जाएगी, ये लो प्रेशर बन गया यहाँ पे, तो जो कोल्ड एयर है जो कि हाई प्रेशर क्रिएट कर रही है, ऊपर नहीं गई ना, तो कोल्ड एयर क्या करेगी? Cold air would rush from the high pressure area, ठीक है। तो cold air from surrounding areas, तो कोल्ड एयर या सराउंडिंग एरिया से would rush towards the gap, ठीक है। ये जो गैप है, इस गैप को फिल करने के लिए वो हवाएँ चलने लगेगी और ऐसे ही धरती पे हवा चलती है। आप देखते हो ना, हवा उधर से इधर आ रही है, तो इसका मतलब क्या है कि वहाँ हाई प्रेशर था और हाई प्रेशर ने जहाँ लो प्रेशर मिल रहा है, चाहे लो प्रेशर वहाँ हो, तो वो इस डायरेक्शन में बह के जाएगी। अगर इधर लो प्रेशर है तो इधर बह के जाएगी। देखो ये वर्ल्ड में अगर आप देखोगे तो डिफाइंड पैटर्न में चलती है। अभी मैंने आपको समझाने के लिए सिंपल से एग्जांपल से बस ये समझा दिया किधर से किधर जाती है वो। बाकी वर्ल्ड में जब ये बहती है हवाएँ तो एक डिफाइंड पैटर्न है जिसे हम पढ़ेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद में low pressure is associated with cloudy skies and wet weather. तो लो प्रेशर में क्या होता है ये भी समझ लो। लो प्रेशर में क्योंकि सारी एयर मासेस ऊपर उठ जाती है, अब कंटिन्यूसली एयर मासेस ऊपर उठ, उठ रही है तो ऊपर क्लाउड फॉर्मेशन होता है, वेट वेदर इस तरह से, ठीक है, बारिश होती रहती है। और हाई प्रेशर में क्या होता है कि सारी मासेस तो नीचे आ गई, तो ऊपर जो रहता है तो ऊपर एटमॉस्फेयर एकदम क्लियर रहता है। तो high pressure is associated with clear and sunny sky. आ गया ना समझ में? तो बड़ी सिंपल सी चीजें पढ़ी हमने। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, जो दूसरा फैक्टर है, कौन सा दूसरा फैक्टर है? विंड। तो आपकी बुक में जो अगला टॉपिक है विंड, उसे अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे, देखेंगे किस तरह से विंड जो है वेदर और क्लाइमेट को इन्फ्लुएंस करता है। Air Pressure से आया ना समझ में कि Air Pressure जहाँ लो प्रेशर होगा वहाँ पे किस तरह का वेदर होगा, वहाँ पे क्लाउडी स्काई, स्वेट वेदर। तो क्या होता है, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि इक्वेटर पे हमेशा क्या रहता है, लो प्रेशर, तो इस कारण से यहाँ पे बारिश होती रहती है। लो, लो प्रेशर के कारण क्या रहता है, क्योंकि सनरेज आ रही है ना डायरेक्ट, तो यहाँ से एयर मासेस जब सनरेज डायरेक्ट आएगी, तो अगर ऐसे देखें हम कि ये जीरो डिग्री इक्वेटर है, ये 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है, तो यहाँ तो सनरेज डायरेक्ट आएगी। अब जब सनरेज आएगी तो यहाँ कैसा बन जाएगा, लो प्रेशर कंडीशन बन जाएगी। तो इक्वेटर पे इसीलिए क्या होता है, वेट वेदर होता है, स्काई क्लाउडी स्काई, हर दिन बारिश होती है इक्वेटर पे जो आइलैंड है वहाँ, ठीक है। वहीं पे अगर आप देखोगे क्या कि जहाँ पे हाई प्रेशर होगा, अब 90 डिग्री पोल्स वगैरह पे क्या रहता है, पोल्स वगैरह पे कोई रोल नहीं बारिश वारिश का, वहाँ तो हमेशा क्या रहता है, क्लियर स्काई, सनी स्काई, बस इस तरह का फिनोमेना देखने को मिलता है। तो ये हमने देखा कि कैसे Air Pressure वेदर और क्लाइमेट को इन्फ्लुएंस करता है। फाइन, अब नेक्स्ट देखेंगे विंड। तो विंड किस तरह से इन्फ्लुएंस करती है, ये प्रेशर कंडीशंस ध्यान रखना है क्योंकि विंड में कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी प्रेशर कंडीशंस, तो आपको वहाँ पे रिलेट करने में मजा आएगा। फाइन, किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.